हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? तो आज मैं इस वीडियो में आपके साथ ये शेयर करने जा रही हूँ कि कैसे हमने Armhole ki cutting करनी है। ये देखिए, बैक साइड में हमने Armhole ki cutting कर दी थी। अब ये हमारा फ्रंट पार्ट है, जिसमें ये राइट साइड का पार्ट है, जिसमें हमने बटन होल किए थे। ये हमने जितनी लेंथ हमने बैक साइड में रखी थी Armhole ki cutting करने से पहले, उतनी लेंथ हमने बना ली है। ये देखिए, अब हम Armhole ki cutting करेंगे। तो ये जो वीडियो है, इस वीडियो में मैं आपको फ्रंट साइड की Armhole ki cutting बताऊंगी, इसको कैसे करेंगे। देखिए, ये बटन होल इसमें बनाए थे, वो साइड हमने cutting करना है। और इसमें मैं ये भी बताऊंगी Armhole ki cutting के बाद हमने गले की cutting भी कैसे करनी है, ठीक है। तो ये देखिए, इसमें Armhole की जो cutting होगी ये उल्टी तरफ से होगी, क्योंकि ये ऐसे हमने रखना रखा होता है ना, तो इस तरफ से ना होकर इस तरफ से हमारी Armhole ki cutting होगी। और यहाँ से हम जब Armhole ki cutting पूरी हो जाएगी फिर यहाँ से हम neck ki cutting करेंगे। तो चलिए यहाँ से देखिए, ये वाली सिलाई कंप्लीट करने के बाद हम ये देखिए रॉन्ग साइड पे आ गए हैं, उल्टी साइड से हम इस साइड की cutting करेंगे। तो cutting हमारी जैसे हमने बैक साइड में करी थी पाँच तीन दो एक की, सेम इसमें भी हमने वही करनी है। तो ये देखिए कैसे करेंगे, ये दो फंदे लेंगे, ये और ये, देखिए देखिए दो फंदे ले लिए हमने, दो का एक करेंगे, फिर ये वाला फंदा इस सिलाई में लेकर ये वाला और ये वाला फंदा लेंगे, फिर से दो फंदे कम हो गए, फिर से ये वाला फंदा इस सिलाई में लेकर दो का एक करेंगे, तीन फंदे कम हो गए, फिर ये वाला फंदा और ये वाला फंदा लेकर दो का एक करेंगे, चार फंदे कम हो गए, ये वाला फंदा और ये वाला फंदा लेंगे, ये देखिए पांच फंदे हमने कम कर लिए हैं, ठीक है। पांच फंदे कम करने के बाद फिर हमने ये पूरा उल्टा उल्टा बनाकर कंप्लीट कर लेना है।
इसको मैं कंप्लीट कर लेती हूँ और सीधी साइड से भी यहाँ तक मैं कंप्लीट कर लूँगी, फिर मैं आपको दिखाती हूँ उल्टी साइड में ही। देखिए उल्टी साइड हमने बनाने के बाद ये सीधी साइड से भी हमने यहाँ तक बना लिया है और ये लास्ट में एक फंदा जो है इसको हम बिना बुने ही ऐसे सिलाई में रख लेंगे। फिर ये देखिए कैसे हम घटाएंगे इसको। अब ये बिना बुना फंदा है और ये वाला फंदा लेंगे और जो ये वाला फंदा है ये इसके ऊपर से हमने ऐसे गिरा देना है। ये देखिए एक फंदा कम हो गया। अब हमने तीन फंदे इस रो में कम कम करने हैं, तो एक फंदा हमारा कम हो गया। फिर ये वाला फंदा और ये वाला फंदा लेंगे, दो का एक करेंगे, दो फंदे कम, और ये वाला फंदा और ये वाला फंदा लेंगे, दो का एक करेंगे, तीन फंदे हमने कम कर लिए हैं। और बाकी हमने पूरी सिलाई ये उल्टी उल्टी बनाकर कंप्लीट कर लेनी है। तो इसको मैं कंप्लीट कर लेती हूँ और सीधी तरफ से भी मैं यहाँ तक कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाऊंगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने सी सीधी तरफ से बना लिया है। अब फिर से मैं उल्टी तरफ से आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए, ये बिना बुना फंदा हमने ले लिया सिलाई में और ये इसके ऊपर से ऐसे गिरा देंगे। एक फंदा कम हो गया और ये दो फंदे हमने कम कर लिए। इस रो में हमने दो फंदे ही कम करने थे, पाँच तीन दो, और बाकी सारे फंदे हमने उल्टे उल्टे बनाकर कंप्लीट कर लेने हैं इस रो में। और सीधी तरफ से भी इस रो को कंप्लीट करने के बाद सीधी तरफ से भी मैं कंप्लीट करके फिर एक फंदा हमने और कम करना है, फिर हमारी Armhole ki cutting पूरी हो गई है। तो चलिए मैं इसको कंप्लीट करके फिर मैं आपको दिखा देती हूँ। तो ये देखिए हम रॉन्ग साइड में आ गए हैं, सीधी साइड हमने बनाकर ये देखिए उल्टी तरफ से ये दो फंदे हमने लिए हैं और ये जो बिना बुना फंदा था इसके ऊपर से ऐसे स्किप कर देंगे। ये देखिए एक ही फंदा हमने इस रो में कंप्लीट घटाना था, तो ये हमारी Armhole की जो cutting है वो कंप्लीट हो गई है। देखिए पाँच तीन दो एक की हमने cutting कर दी है। अब ये हमारी cutting पूरी हो गई है। अब इसमें मैं neck ki cutting भी आपको बताऊंगी कि कैसे हमने neck ki cutting करनी है। तो हम पहले ये रॉन्ग साइड पूरा उल्टा उल्टा बनाकर कंप्लीट कर लेते हैं, फिर मैं सीधी तरफ से आपको दिखाऊंगी कि कैसे हमने neck ki cutting करनी है। ठीक है, इसको मैं बना लेती हूँ पहले। तो ये देखिए हमारी Armhole ki cutting तो हो गई है। ठीक है, अब यहाँ से हमने neck ki cutting करनी है। पहले हमने बटन पट्टी बना लेनी है। ये हमने देखिए ग्यारह फंदों की बटन पट्टी बनाई थी, तो पहले मैं ग्यारह फंदे की बटन पट्टी बना लूँगी, फिर उसके बाद cutting करूँगी।
ये देखिए हमने बटन पट्टी पूरी बना ली है ग्यारह फंदों की। अब यहाँ से देखिए ये जो एक उल्टा फंदा हमने एक्स्ट्रा था तो उल्टा फंदा हमने बना लिया था ना यहाँ पे। देखिए एक फंदा एक्स्ट्रा हमने उल्टा फंदा बना लिया था तो इसको तो हमने नहीं घटाना है, इसको हम पहले एक फंदा उल्टा बना लेंगे ये वाला, क्योंकि ये हमने नीचे से बनाते हुए चले आ रहे हैं तो इसको हम बना ही रहने देंगे। अब यहाँ से हमने कम करने हैं फंदे, दो का एक करना है, ठीक है। दो का एक कैसे करेंगे, इस फंदे को उठाकर ऐसे सीधा करेंगे और यहाँ दो का एक कर देंगे, धागे को पीछे करेंगे, दो का एक कर देंगे। ये देखिए दो का एक मैंने यहाँ पर कर दिया, एक फंदा हमारा यहाँ पे कम हो गया। और ये हम हर चौथी सिलाई ख़त्म होने के बाद दो का एक करेंगे, यानी कि पांचवी सिलाई पर दो का एक करते चले जाएँगे। तो यहाँ से हर चार सिलाई कंप्लीट हो जाएगी। जैसे हमने ये बना लिया, फिर उसके बाद दूस तीसरी सिलाई भी बना ली, फिर चौथी उल्टी सिलाई बनाकर फिर पांचवी सिलाई पर हमने कम करते जाना है, ठीक है। हर एक सिलाई पर नहीं कम करेंगे, चार सिलाइयाँ कंप्लीट होने के बाद फिफ्थ सिलाई पे हम एक फंदा कम करते जाएँगे। तो अब जैसा हमारा डिज़ाइन है हम बना लेंगे। देखिए इसको उठाकर इसको सीधा कर लेंगे, जैसा हमारा डिज़ाइन चल रहा है ना सेम अब बना लेंगे, ठीक है। इसको मैं फिर डिज़ाइन को बना लेती हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए बबल बनेगा, तो मैं इसको कंप्लीट कर लेती हूँ सीधी तरफ से। तो ये देखिए हमने सीधी तरफ से बना लिया है। अभी हमारी रॉन्ग साइड है, इसको भी मैं कंप्लीट कर लेती हूँ। ये पूरी साइड में रॉन्ग रॉन्ग ऐसा उल्टा उल्टा बनाकर कंप्लीट कर लूँगी। तो, तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये सीधी तरफ से मैंने बटन पट्टी बना ली है। अब यहाँ पर देखिए हमने दो का एक किया था ना पिछली सिलाई में, और ये एक उल्टा फंदा भी हम बना लेंगे क्योंकि ये हमारा चलता ऐसे ही चलता चला जाएगा। अब यहाँ से देखिए दो का एक किया था, पर इस रो में हम दो का एक नहीं करेंगे, जो अगली रो आएगी हमारी सीधी तरफ से उसमें हम करेंगे, क्योंकि चार सिलाइयाँ कंप्लीट होने के बाद दो का एक करना है। तो अब इसको हमने ऐसे ही बना लेना है, ये देखिए। और यहाँ से देखिए धागे को अपनी ओर करेंगे, जाली डालेंगे, क्योंकि यहाँ से हमारा डिज़ाइन देखिए स्टार्ट हो रहा है।
ये नौ फंदे बनाने के बाद जैसे हम बनाते हैं डिज़ाइन वैसे ही बनाना है। ये देखिए नौ फंदे हो गए, अब यहाँ पर तीन का एक करना है। तो चलिए मैं इसको कंप्लीट कर लेती हूँ, क्योंकि यहाँ पर दो का एक कर रहे हैं तो हमें डिज़ाइन का भी ध्यान रखना पड़ेगा कैसे हमने इसको सेट करना है, ठीक है। इसमें एक फंदा हमारा कम हो गया था, इसलिए हमारा यहाँ पर एक ही फंदा बचा है। पहले हमारा दो फंदे थे यहाँ पर पर अब एक ही फंदा बचा है। फिर अगर अगली सिलाई में हम यहाँ दो का एक कर देंगे, फिर यहाँ से कम होता चला जाएगा, तो यहाँ से फंदे घटते चले जाएंगे, ठीक है। तो ये देखिए बटन पट्टी बना ली है हमने, और एक फंदा जो उल्टा है उसे भी हमने बना लिया है, जो हमारा नीचे से ही चलता चला आ रहा है, एक फंदा उल्टा, इसको भी हमने बना लिया है। अब यहाँ से देखिए हमने दो का एक करना है इस सिलाई में। ये देखिए उल्टी साइड भी हमने बना ली थी, अब सीधी साइड में हम आकर फिर देखिए इस फंदे को उतार कर सीधा करेंगे और यहाँ पर देखिए धागे को पीछे ही रखना है, क्योंकि यहाँ पे जाली नहीं डालनी, दो का एक करना है हमने सिर्फ, ठीक है। ये दो फंदों का एक कर देंगे यहाँ पर, ठीक है। और अब हमने यहाँ पर जैसे हम दो का एक कर रहे थे वो नहीं करेंगे, हमने सीधा बना लेना है यहाँ पर। यहाँ पर हमने कोई डिज़ाइन नहीं डालना है, जैसे हमने यहाँ पर डाला है ना, अब हम नहीं डालेंगे, क्योंकि यहाँ पर दो का एक करते जाएंगे तो वो घटता चला जाएगा, तो हमारा डिज़ाइन कंप्लीट नहीं आ पाएगा। अब यहाँ पर देखिए ये दो फंदे हैं ना, तो अब यहाँ पर करेंगे, क्योंकि यहाँ पर हम जाली डाल लेंगे, तो इसमें दो का एक करेंगे इधर से, फिर जाली डालेंगे और यहाँ पर हमारा ये डिज़ाइन बनता जाएगा। ये देखिए तीन फंदे हमने सीधे बना लिए, फिर जाली डालेंगे, इस फंदे को उतार कर सीधा करेंगे, दो का एक कर देंगे, दो तीन चार पाँच, और फिर से दो का एक कर देंगे। ये देखिए टोटल कितने फंदे हो गए, चार तीन सात, सात फंदे होने चाहिए। फिर ऐसे ही बनाते चले जाएंगे और उल्टी साइड से भी मैं फंदे बना लेती हूँ पूरी सिलाई बनाने के बाद। फिर से मैं आपको यहाँ पर दिखाऊंगी, क्योंकि इस सिलाई में हमने देखिए यहाँ पर दो का एक कर दिया और अब जो हमारी आएगी राइट साइड में उसमें दो का एक अभी नहीं करना है। फिर जब हमारी चौथी सिलाई कंप्लीट हो जाएगी फिर उसके बाद पांचवी सिलाई पर करना है, क्योंकि अभी हमने करा है, फिर अगली सिलाई में नहीं करेंगे सीधी तरफ से, फिर हम जो उससे भी अगली सिलाई आएगी उसमें दो का एक करेंगे। तो ऐसे ही हम घटाते चले जाएंगे तो हमारी neck ki cutting बहुत ही सुंदर आती चली जाएगी, ठीक है। तो मैं ऐसे ही कम करती चली जाऊंगी हर एक चौथी सिलाई के बाद, ये हमारी neck ki cutting भी होती चली जाएगी। तो मैं इस कर लेती हूँ cutting को, फिर मैं आपको दिखाती हूँ।
तो देखिए फ्रेंड्स, ये neck ki cutting करते करते यहाँ पर लास्ट में ग्यारह फंदे तो मेरे बटन पट्टी के और पच्चीस फंदे ये हमारे रह गए हैं। पच्चीस और ग्यारह, छत्तीस फंदे टोटल रखा हुआ है। और जितनी हमने पीछे बैक में Armhole ki cutting करी थी सेम उतनी ही हमने यहाँ पर कर ली है। ठीक है, ये देखिए मेरा एक साइड का पार्ट तैयार हो गया है। दूसरे साइड का पार्ट मैं नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ शेयर करूँगी। ऐसे ही हम दूसरे साइड का भी पार्ट बनाएंगे। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लगी हो, बताने का तरीका आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, thank you.